नमस्कार दोस्तों, निराला कंस्ट्रक्शन में आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आखिर लोग छत पे टाइल्स क्यों लगा रहे हैं। ये देखते होंगे आप बहुत सारे घर में कि उसके ऊपर में दोस्तों छत पे टाइल्स लगाया जा रहा है, तो आखिर इसका क्या कारण है, तो इसी सब्जेक्ट पे आज बात करेंगे, इसके क्या फ़ायदे हैं बात करेंगे और इसको बनाने में क्या क्या सावधानी बरतना चाहिए इसके बारे में भी बात करेंगे। तो पहले देख लीजिए दोस्तों, कुछ इस तरीका से यहाँ पे छत के ऊपर में टाइल्स लगाया गया है। तो दोस्तों इस टाइल्स को लगाने के अनेक फ़ायदे हैं दोस्तों। सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि आपका जो घर का सीलिंग रहता है दोस्तों, जहाँ पे हम लोग फ़ैन लगाते हैं इसके नीचे, तो वहाँ पे देखते होंगे बरसात के दिन में सीलन आने लगती है दोस्तों और आपका पेंट जो है वो ख़राब होने लगता है। तो सीलन से बचने के लिए आजकल लोग ऊपर में टाइल्स लगवा रहे हैं। और इसका एक और फ़ायदा है कि ये जो छत है वो गर्मी के दिन में तपती धूप में दोस्तों कुछ ज़्यादा ही गर्म हो जाता है, तो ये जो धूप है उसको दीवार को गर्म होने से बचाता है, जिससे कि आपका जो रूम है वो ठंडा रहता है। और इसको बनाने में एक सावधानी बरतना चाहिए आपको कि कभी भी बनाएं तो इसको लेबल लेकर ही बनाएं। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छा बेहतरीन काम किया हुआ है, मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे सारी जगह का लेबल लेके दोस्तों इधर थोड़ा स्लोप बना के और देखेंगे आप कि यहाँ पे इस तरीका से एक जाली लगाया गया है, जिससे कि पानी है वो आसानी से बाहर निकल जाए और बाहर निकलने के बाद भी ये बाहर वाला दीवार को ना गंदा कर दे, इसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से पाइप लगाया गया है। इस तरीके से पाइप लगाकर नीचे की तरफ ले गया गया है। तो दोस्तों कुछ इसके यही सब फायदे हैं और उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पे हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हर तरह का वीडियो आपके लिए लाते रहता हूं। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।